साथियों नमस्कार। आज का जो मैं टॉपिक लेके आया हूं वह सैकड़ों हजार की संख्या में मेरे जो फॉलोअर हैं उनका एक जिज्ञासा थी medical leave को लेकर के, चिकित्सा अवकाश को लेकर के। सबसे मोस्ट कंफ्यूजिंग ये टॉपिक है और हर कोई इतने कंफ्यूजन में है कि किसी को समझ में नहीं आता है वो प्रक्रिया क्या है, कैसे लिया जाना चाहिए, कैसे वेतन वेतन भी रुक जाता है, कैसे उसको वेतन भी मिलता रहे, तमाम तरह की दिक्कतें हर कोई सामना करता है। और आज मैं इस वीडियो के द्वारा इसको सबसे आसान तरीके से जो आपको समझ में आए, लंबी लंबी बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें पढ़ने के बाद भी चिकित्सा अवकाश के बारे में ठीक ठीक जानकारी नहीं हो पाती है, लेकिन हम बताएंगे आज कैसे। देखिए, आप ये समझिए कि पूरे नौकरी के दौरान, आपके पूरे सर्विस पीरियड के दौरान तीन सौ पैंसठ दिन का चिकित्सकीय अवकाश मिलता है और विशेष परिस्थिति में मेडिकल बोर्ड के संस्तुति के बाद अतिरिक्त छह महीने का और मेडिकल अवकाश मिल सकता है। ये जो है मूल नियम इक्यासी बी टू के तहत ये प्रावधान है। अब मैं आता हूं, आपको ये बताता हूं कि दरअसल है क्या कि जब आप medical leave के लिए अप्लाई करते हैं तो ये जो अवकाश स्वीकर्ता है वो जो जो अथॉरिटी है, जो आपका अवकाश स्वीकृत करता है, उसको ये देखना है कि क्या आप जो अवकाश जिस रोग के लिए ले रहे हैं, क्या आपको वापस आने की गुंजाइश है, जॉब में वापस आने की गुंजाइश है। अगर गुंजाइश है तभी वह अवकाश स्वीकर्ता आपके अवकाश को एक्सेप्ट करेगा। और ये जान लीजिए, जैसे ही आपका अवकाश एक्सेप्ट होता है, यह तय हो जाता है कि अवकाश के दौरान आपका रेगुलर वेतन, जो औसत वेतन होता है, वो, वो वह वेतन आपको मिलता रहेगा। अमूमन होता क्या है कि जब हम जाते हैं मेडिकल बनवाते हैं तो डॉक्टर को लिखना चाहिए उस पर कि कब से कब तक उस आपको रेस्ट की आवश्यकता है, इलाज की आवश्यकता है। जैसे मान लीजिए कि अगर आपको 20 दिन का मेडिकल लेना होगा तो वो डॉक्टर लिखेगा कि इस तिथि से एक, एक सितंबर से लेके 20 सितंबर तक इनको अवकाश की, इनको रेस्ट की आवश्यकता है। अगर ये लिखता है, आप एक एप्लीकेशन बनाएंगे, उस मेडिकल सर्टिफिकेट को उसके साथ लगाएंगे और अपने जो अवकाश स्वीकर्ता अधिकारी हैं उनको भेजेंगे, और वो निश्चित तौर पे अगर एक महीने से कम का आप अवकाश ले रहे हैं तो वो एक्सेप्ट कर लेंगे उसको।
और जब वो एक्सेप्ट करते हैं तो आप तय मानिए कि आपको जो है medical leave के दौरान आपका वेतन मिलता रहेगा। अगर एक्सेप्ट नहीं है तभी आपका वेतन रुक सकता है। एक बात। दूसरी बात, कई लोग सवाल करते हैं कि मेडिकल सर्टिफिकेट किससे बनवाया जाए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक महीने से कम समय के लिए मेडिकल अवकाश ले रहे हैं तो कोई भी रजिस्टर्ड डॉक्टर है, कोई भी रजिस्टर्ड, वो पंजीकृत चिकित्सक के द्वारा आप एक मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। लेकिन अगर एक महीने से ज़्यादा का है तब के लिए मैं बताता हूं कि जो स्वीकर्ता अधिकारी आपके हैं, ये कहा गया है सहायक नियम 96 में कि वो जो है 96 भी वो वो तुरंत जो है द्वितीय चिकित्सकीय परामर्श लेगा, राय लेगा। वो क्या करते हैं कि आपके जिले के जो सिविल सर्जन है, सिविल सर्जन पुराना टर्म्स है, लोग यूज कर, किया करते थे, सिविल सर्जन बोला जाता है जैसे कि जिले का जो सबसे मुख्य जो चिकित्सा मतलब मेडिकल ऑफिसर है, आप ऐसे समझ लीजिए कि जो सीएमओ है आपके, तो वो जो है सिविल सर्जन यानी सीएमओ को वो जो है सीधे वो वो पत्र लिखेंगे, व्यवस्था करेंगे आपका दोबारा मेडिकल जांच हो सके, इसके लिए वो लिखते हैं ना, वो व्यवस्था करेंगे। हम कई दफ़ा देखते हैं कई ऐसे प्रिंसिपल हैं, मैनेजर हैं, उनको medical leave के बारे में तो ठीक ठीक पता नहीं होता है, जो कान से सुने होते हैं इधर उधर से, बस जानते हैं कि बस वही नियम रूल है। तो वो ऐसा भी देखा जाता है कि 10 दिन का भी मेडिकल हो तो कहते हैं कि सीएमओ से बनवा के लेके आओ। तो भाई जो चिकित्स जो शिक्षक है वो सीएमओ के यहाँ जाएगा तो सीएमओ कह वो तुरंत वापस कर देता है कि भाई हम मैं, मैं कैसे आपको बनाऊं, क्या है मामला, कैसे है, क्या है, ठीक ना। अगर अगर आपके medical leave का जो स्वीकर्ता अधिकारी है अगर उसको द्वितीय राय लेनी है, पहले तो ये कहा गया है 96 में कि अगर द्वितीय राय लेनी है, आप एक महीने से कम का समय है और तब भी आप द्वितीय राय लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, रोक नहीं है। लेकिन ये उनको अधिकार मिला है कि वे अपने विवेक से चाहें तो बिना किसी द्वितीय मेडिकल परामर्श के भी वो एक्सेप्ट कर लेंगे आपके अवकाश को। अगर एक महीने से ज़्यादा है तब के लिए कहा गया है कि वे अनिवार्य रूप से द्वितीय राय लेंगे।
वो सिविल सर्जन से बात करेंगे, सिविल सर्जन को पत्र लिखेंगे और सिविल सर्जन से ऐसी व्यवस्था कराएंगे जिससे कि आपका मेडिकल हो सके, आपका मेडिकल टेस्ट जांच हो सके। वो व्यवस्था आपके स्वीकर्ता अधिकारी है। ये पूरी जिम्मेदारी जो है वो लीव सैंक्शन करने वाले अधिकारी के ऊपर ये रखा गया है, ये आपके ऊपर नहीं छोड़ा गया है। एक बात तो ये समझिए, अगर महिला चिकित्सा, अब होता क्या है आप समझिए कि अगर कोई शिक्षक है, पुरुष है और उसको मेडिकल अवकाश लेना है एक महीने से ज़्यादा, तो आपका स्वीकर्ता अधिकारी जो है सिविल सर्जन से बात करेगा। सिविल सर्जन वो खुद भी कर सकता है या कोई जो है दूसरे जो मेडिकल ऑफिसर हैं उन, उनको भी नियुक्त कर सकता है। वो आपकी जांच करेंगे, वो पूरा बनाएंगे, वो लिखेंगे कि कब से कब तक जो है आपको रेस्ट की आवश्यकता है। इसमें यह भी कहा गया है कि यथाशीघ्र, अगर एक महीने से ज़्यादा का है तब के मैं बता रहा हूं कि यथाशीघ्र इसकी व्यवस्था करेंगे medical leave के लिए स्वीकर्ता अधिकारी कि उनकी जांच हो सके, द्वितीय राय लिया जा सके कि क्या वाकई उनको एक महीने से ज़्यादा के medical leave की आवश्यकता है। ऐसे समझिए आप जो है यथाशीघ्र, ये नहीं कि 45 दिन का जो है आ, आ, शिक्षक ने अवकाश ले लिया तो 45 दिन के बाद कहे आपका स्वीकर्ता अधिकारी कि नहीं सीएमओ से बनवा के लाओ। सीएमओ से बनवा के नहीं लाना है, वो स्वीकर्ता अधिकारी व्यवस्था करेगा, वो पत्र लिखेगा, वो जो है कवरिंग लेटर बनाएगा, तब वो जो है द्वितीय राय होगी। ऐसे नहीं होता है कि जाके बनवा के लेके आओ। एक बात तो ये है, अगर अगर महिला महिला कोई टीचर है, कर्मचारी है, अगर उसको एक महीने से ज़्यादा का लीव लेना हो और, और जो है उसका मेडिकल रिव्यू कराना है, सेकेंड दूसरी राय लेना है, तो वो सिविल सर्जन को लिखेगा, सिविल सर्जन से बात करेगा, सिविल सर्जन से कहेगा कि व्यवस्था करे। अगर सिविल सर्जन खुद जांच करना चाहता है तो कर सकता है। अगर महिला कार्मिक, महिला शिक्षक, महिला कर्मचारी अगर वो वो अनुमति देती है तब। अमूमन क्या है कि महिला जो कर्मचारी है, शिक्षक है, उन उनका जांच जो है वो जो सिविल सर्जन है वो महिला चिकित्सा अधिकारी के द्वारा कराएगा। अगर महिला चिकित्सा अधिकारी उपलब्ध नहीं है तो निजी प्राइवेट मेडिकल ऑफिसर से भी वो करवा सकता है। ये सारी चीजें हैं, आप समझिए। तो एक साल तक का अवकाश जो है इस तरह से जो है लिया जा सकता है। इसके ऊपर जब अवकाश लेने की आवश्यकता पड़ेगी तो फिर वो तो मेडिकल बोर्ड का गठन होगा, उसके बाद ही वो सब चीज़ें, वो अलग का विषय है और बाद में हम उसको बताएंगे, समझाएंगे। तो ये सारी, मैं समझता हूँ कि आपका अनेक समस्याओं का समाधान आज हुआ होगा। ये बहुत ही टेक्निकल, और जब भी आपको अपना medical leave पूरा करके ज्वाइन करना होगा, मेडिकल सर्टिफिकेट जरूर होना चाहिए। तो ये आज का टॉपिक था। कैसा लगा, आपके कोई प्रश्न होंगे मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा। मैं और इस विषय को और जोड़ करके एक नया वीडियो भी लाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर भेजें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। धन्यवाद।